चिंतन को बोल रहा था ये तो दलितवादी नेताओं ने उनके दिमाग खराब किये उनके मन में खामुखा जहर भर रहे हैं समाज की जो समरस्ता है उसको बिगाड रहे हैं अपनी तुछ लीडरी के लिए परिस्थितियां ऐसी आती है कि कब आपको किस व्यक्ति के सहयोग की जरूरत पढ़ जाएगी समाज की व्यवस्ता इसी तरह चल रही है हर व्यक्ति के पास कुछ न कुछ विशेष्टा है कुछ न कुछ कर्म कुशलता है उससे जैसे ही हम सब का सुख बढ़ाने के साथ जुड़ते हैं वैसे ही हम इश्वर की कृपा के अधिकारी हो जाते हैं तो दो काम करना एक रोज थोड़ी वक्त बैठकर इश्वर की कृपा मांगना और दुसरे अपने से निचले स्तर के लोगों पर जितना हो सके कुछ कृपा परसाना तो इश्वर अगर आपको दिखाई देने लग जाएं तो आप क्या करेंगे अच्छा आप इश्वर को मानते हैं ये बताईए भगवान को मानते हैं आप सच-चच बताईए कोई ऐसे हैं जो भगवान को न मानते हो ऐसे कोई नहीं है आप यहां सब भगवान में विश्वास करने वाले लोग बैठे हुए है मैं आप से कहना चाहूँगा कि हमारा इश्वर में विश्वास है तो पर पूरा नहीं है आधा अधूरा है अच्छा कैसे अच्छा कोई ऐसे व्यक्ति हैं जो भगवान को मानते तो हो लेकिन ये भी सोचते हो कि दिखता तो है नहीं माने कैसे आपको बहुत से लोग ऐसे मिलेंगे जो भगवान को नहीं मानते और उनके पास एक ही तरक है कि दिखता नहीं दिखाई नहीं देता कि आप चाहेंगे कि मैं अभी दो मिनट में आपको भगवान के दर्शन करा दू तयार हैं आप तयार हैं दक्षिना लोगा तयार हैं दक्षिनाद देखे जानने को तयार है है जी लूगा जरूर ध्यान रखना अभी अभी मांगूंगा चलिए कि इश्वर दिखते हैं दिखाई देते हैं यह बात बिल्कुल गलत है कि भगवान दिखाई नहीं देते पर देखने कि देखने का अंतर है कैसे दिखेंगे किस तरह दिखेंगे वो बात समझे दुनिया की जितनी भी चीजें हैं उन्हें आप पांच तरह से देखते हो संसार की जितनी चीज़ें उन्हें आप पांच तरह से देखते हो आंक से कान से नाक से जीब से और तवचा से खाल से स्पर्श से जब आपने बहुत बढ़िया हलुआ बनाया और आपने अपने पती बच्चे घर के लोगों को कहा कि खाओ तो कहते हैं नहीं नहीं खाते हैं अभी तो आप कहते हैं खाकर तो देखो यह देखना है कि नहीं अभी तो कहते हैं खाकर के देखो चकर तो देखो अचा हलुए का स्वाद दिखता है आंक से स्वाद कैसा है हलुए का आंक से देखा कभी आपने पर क्या हलुए में कोई स्वाद नहीं है हलुए का स्वाद दिखता है जीब से चक कर तो देखो कभी आपने प्रभाकरजी के गीत सुने है अरे सुनकर तो देखो क्या आनंद आएगा सुनकर तो देखो अच्छा संगीत का आनंद आंक से लेते हो आंक से लेते हैं आप संगीत का आनंद कान से लेते हो न तो कान का देखना यानि कान का जानना शब्द को आप जानेंगे कान से जहां साइज है लंबाई है, चोड़ाई है, गहराई है, रूप रंग है, उसको आप देखोगे आँक से, आँक से खाली रूप रंग देखेगा, फूल का रूप रंग आप आँक से देखते हो, फूल की खुश्बू, नाक से देखते हो, तो अगर खुश्बू आँक से नहीं दिखाई दे तो क्या आप यह कह देते हो कि खुश्बू नहीं दिखती इसलिए हम नहीं मानते अरे खुश्बू को देखने का अलग इस्ट्रुमेंट है अलग रास्ता है अलग तरीका है नाक से देखो सूंग करके तो देखो पता चलेगा कैसी खुश्बू है तो दुनिया की जितनी चीजें हैं उनमें पांच ही क्वालिटी हैं शब्द है जो आप कान से सुन लेते हो रूप है जो आप आख से देख लेते हो स्पर्श है जो आप तवचा से देख लेते हो टेस्ट है स्वाध है जो आप जीब से चक लेते हो गंध है जो आप नाक से द पाते हो बस मैंने भूकंप से पहले वाले उत्सव में एक भाशन दिया था और बच्चों से पूछा था और बच्चे मान गए और सबसे बढ़िया जबाद दिये शुची ने डाक्टर प्रदीब जी की बेटी जिसने दस्वी क्लास में 92% मार्क्स लाई हूँ सब बच्चों आपको पढ़ने में पूरी मेहनत करके अपनी बुद्धी का विकास करना चाहिए अभी टेस्ट लेता हूँ बच्चों से बच्चे बताएंगे बड़े लोग नहीं चोटे बच्चे नहीं जो पढ़ लिख रहे हैं आठवी में नवी में दस्वी में ग्यार्वी बार्वी बताइए यह पैन आपको दिख रहा है पैन दिख रहा है सची बात है पैन दिख रहा है है अच्छा साइंस से पुछो एकरडिंग टू साइंस आप पैन को नहीं देख रहे हैं पैन नहीं देखा आपने आपने क्या देखा पैन की लंबाई चोड़ाई गहराई और कलर यह यहां से पिला यहां से सफेद यहीं तो देखा ना पैन नहीं देखा है साइंस कहती है आप किसी मैटर को कभी नहीं देखते मैटर की क्वालिटी देखते हैं अट्रिब्यूट्स देखते हैं आपने इस पैन की लंबाई चोड़ाई गहराई और रंग देखे पैन नहीं कमा कर देखा पर अभी पैने को आपने को सुना क्या पैन को तो नहीं सुना ना यह नशी कि कौन है यह भी आपकी पकड़ से बाहर है पैन का टेस्ट चखा आपने पैन को सूंग कर देखा पैन को सूंग कर देखा इसमें किसी एक तरह की स्मेल आ रही है ये भी पैन की एक गंध है पैन का एक गुण है पैन तो नहीं है आपने पैन को छू कर देखा यहां से उंचा है, यहां से पतला है कोमल है चिकना है ये पैन के गुण है ये भी पैन नहीं है ये चिकना और कठोर आपने पैन के गुण जान लिये हाथ से चुछ करके और पैन क्या करता है? पैनसिल क्या करती है? लिखती है यह आपने किस से जाना? यह आपने बुद्धी से जान लिया इसका उप्योग, इसका यूटिराइजेशन यह भी इसका एक गुण है बट वाट इस दे पैन? पैन क्या है? तो साइंस कहती है और बिल्कुल ठीक कहती है आप किसी चीज को कभी नहीं देखते आप सिर्फ उसकी लंबाई, चोड़ाई, गहराई और रंग देखते हो आप किसी चीज को कभी नहीं सुनते आप उसकी आवाज सुनते हो आप किसी चीज को कभी नहीं चखते आप उसका टेस्ट महसूस करते हो इन पाचों चीजों से आँख नाग, कान, तवचा और जीब से आप पाच गुण पहचान लेते हो किसी भी वस्तु के वो चीज हमेशा आपके ग्यान से बाहर रहती है तो जिस चीज में जो गुण है आप वो ही तो पहचान पाओगे जिसमें टेस्ट होगा उसको आप जीब से चकलोगे जिसमें रूपरंग होगा उसे आप आँख से देख लोगे जिसमें स्पर्श होगा उसे आप तवचा से देख लोगे जिसमें गंध होगी उसे आप नाक से देख लोगे लेकिन जिसमें शब्द नहो स्पर्ष नहो गंध नहो रूप नहो रस नहो उसे आप कैसे जानोगे अच्छा आपके पति आपको प्यार करते है आपकी पत्नी आपको प्यार करती है आपका बेटा आपको प्यार करता है आपकी मम्मे आपको प्यार करती है यह आपने आँक से जाना जीब से चक के देखा नाक से सुन के देखा कान से सुन के देखा हाथ से पकड़ के देखा कान से जाना मन से जाना है ना प्रेम है तो सही दुनिया में तो जिस चीज़ को आप जिस इंस्ट्रुमेंट से जिस तरीके से जान सकते हैं देख सकते हैं वो तरीका अपनाओ तो इश्वर का एक हिस्सा आपको आँख से दिखता है और एक बुद्धी से दिखता है और एक मन से और आत्मा से दिखता है आँखों से दिखने वाला इश्वर दिखाऊं, इतना बड़ा संसार क्या मैंने बनाया है या आपने, किसने बनाया है, तुमको ये इश्वर का एक गुण नहीं दिखाई दे रहा है, उसका निर्मान, उसकी व्यवस्था, उसका ओर्गिनाइजेशन, अरे दुनिया की सब च सूर्य समय पर उगरा है, चंद्रमा उतनी ही दूरी पर है, जितनी दूरी पर होना चाहिए, ये सारी व्यवस्था, और इंतजाम, और इतना बड़ा विराठ जगत, जिसने बना कर तयार किया, इसके पिछे कौन है, उसका ये विराठ कारी आपको दिख रहा है, ये संद्गुण है, वो मन को जब आत्मा में जोड़कर प्रार्थना और उपासना में उतरते हो, तब उस साधना पध्धती के द्वारा दिखता है, उस आनंद को आप महसूस कर पाएंगे, जैसे ही आप उसकी प्रार्थना और उपासना में उतरोगे, ये बहुत अच्छा है कि इश्वर उस रूप में नहीं दिखता, जिस रूप में आपको ये माईक दिख रहा है, ये खंबा दिख रहा है, ये पैन दिख रहा है, नहीं तो सारी नियाए विवस्था और कारे प्रणाली गड़बड़ हो जाती है, एक चीज़ आपको सुनाओंगा और फिर बात ख और करता है और इशा वां मौजूद है, देख रहा है इस विश्वास अहशास के तल पर अगर है, तो कुछ भी गलत करते हुए ध्यान आ जाएगा और इश्वर मौजूद है, देख रहा है, व्हें तो नहीं हो ता है और हम गलत जो कुछ भी करना है, चुप के Earth करना जाते हैं और यह भूल जाते हैं कि इश्वर देख रहा है तो फिर उस समय हमारा विश्वास इश्वर विश्वास खो जाता है सतत जागरूकता रहे ईश्वर के अस्तित्व की उसकी सर्व व्यापक होने की उसकी नियाय कारिता की उसकी मौजूदगी का अहसास अगर हो तो व्यक्ति उसके हाथ उसके पेर उसके इंद्रियां गलत कामों की ओर नहीं बढ़ेंगी जीवन उसका हमेशा धर्म युक्तिकारियों की ओर होगा तो एक छोटी सी बात आपको सुनाओगा छोटी सी है दो मिनट की इस समय देश के श्रम मंत्री है साहिप सिंग वर्मा कभी वो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर होते थे दिल्ली एक प्रदेश भी है और दिल्ली में केंद सरकार भी है पूरे देश की राजधानी भी है दिल्ली और दिल्ली एक प्रदेश भी है तो प्रदेश की भी गवर्मेंट होती है तो प्रदेश की गवर्मेंट के मुख्य मंत्री जैसे आपके नरेंद्र मोदी है इसी तरह साहिप सिंग वर्मा कभी दिल्ली के चीफ मिनिस moi तो वो विजली विभाग के मिनिस्टर दिल्ली में एक कनाट प्लेस का एरिया है कनाट प्लेस बहुत शांदार इलाखा जहां बड़े बड़े भूटल बड़ी बड़ी शांदार इमारतें साहब सुत्रा वो का कनाट प्लेस का है बड़ी दुकाने हैं जहां कीमती चीजें बिखती हैं तो कनाट प्लेस के इलाके में वो बिजली विभाग के मिनिस्टर अपनी गर्ल फ्रेंड को महिला मित्र को कार के बगल में बगल वाली सीट पर बिठाए हुए शाम के समय तफ्री के मूड में गुम रहे हैं मस्ती में तब ही उनका मुबाइल फोन बजा पर घंटी बजी तो उन्हों ने देखा अरे मुख्यमंत्री का फोन है चीफ मिनिस्टर का फोन है तो उन्होंने सोचा कि अब तो मुस मुख्यमंत्री कोई काम न बता दे कुछ मेंटिंग में न बुला ले और यह मस्ती खराब न हो जाए तो उन्होंने जूट बोला और बोले कि जी मैं तो इधर यमुना के पार शाहदरा के इलाके में हूँ यहां जंता की कुछ प्रॉब्लम थी बिजली वगरा की तो वो घंटे लगेंगे ऐसे ही अपनी तरफ से बोलने लगें तो चीफ मिनिस्टर ने पूछा साहिप सिंग वर्माने कि अच्छा शाधरा में गूम रहे हो कहां जी शाहदरा में हो तो वहां क्या कर रहे हो जनता की बड़ी समस्याई थी यहां बिजली नहीं आती कुछ ऐसा वै मतार हूं तो चीफ मिनिस्टर बोले अच्छा जड़ा पीछे हों के देखो वह पीछे वाली तो पिछे वाली कार में चीफ मिनिस्टर साहिप सिंग वर्माने मोबार से इन-के मोबाइल पे फॉन पर हैं पूछ रही थे कहां हो जूट बोला जूट बोला अभी पकड़ा गया क्योंकि बॉस बॉस चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री पीछे वाली कार में है देख रहा था देख रहा था इस दुनिया का जो सबसे बड़ा बॉस है जो सबसे बड़ा स्वामी है उसकी निगाहों से बच नहीं सकते हम उसे ना देख पाएं देखने की कोशिश न करें जबकि मैंने तो दिखा भी दिया भूल गया था दक्षिना मागना अभी मांगता हूं तो उसकी निगाहों से बच नहीं सकोगे इसलिए अपने कर्म को संभान देना इश्वर की नियाय कारिता के इश्वर के रुद्र रूप के चंगुल में मत फस जाना निरंतर उसका शिवस्वरूप उसका कल्यान में स्वरूप तुमारे उपर रहे इस बात की सतत सावधानी च देना जो तुम अंदर बार-बार सोच रहे हो सुन रहे हो पड़ रहे हो देख रहे हो टीवी पर यह धर उधर जो भी सीन जो भी दृश्य को अंदर कुम्हारे जो मैटेरियल जा रहा है जो विचारों की सामग्री है सोच की ठिंकिंग की उस पर ध्यान देना एक दिन वह निकलेंगे तुम जो सोच रहे हो वही मुख से निकल पड़ता है जो मेरे होटों पे दुआ प्रार्थना शुब कामना मेरे होटों पे दुआ उसकी जुबां पर गाली, जिसके अंदर जो छुपा था, वही बाहर निकला, वही बाहर निकला, निकलेगा बाहर, अपने विचारों पर ध्यान देना, तुम्हारे विचार, तुम्हारे शब्द बन जाएंगे, तुम्हारे वाक्य बन जाएंगे, तुम्हारी बातचीत बन जाएंगे, अपने विचारों और शब्दों पर ध्यान देना वो तुम्हारे कर्म बन जाएंगे, अपने कर्मों पर ध्यान देना वो तुम्हारी आदत बन जाएंगे, अपने आदतों पर ध्यान देना वो तुम्हारे संसकार बन जाएंगे, अपने कर्म, आदत और संसकारों पर ध्यान देना वही तुम्हारे सुख या दुख बदलने वाले हैं वही कर्म और आदतें तुम्हारे सुख या दुख में कनवर्ट हैं यह पूरा साइकल है यह पूरा चक्र है और इस चक्र को जो वेक्ति संभाल लेता है इसको केंद्र में रहते हुए जीवन की सिध्यां उसके नाम पासना में उत्रें इतना समय निकाल लें यही मेरी दक्षिना है ठीक है प्रसंद है आप इतना रोज कर लीजिए और दूसरे परमेश्वर के जो तीन मुख हैं उनमें कुछ कभी-कभी आहुती डालिए कभी अगनी में डालकर देखिए आपके घर का आसपास का वातावरन अभी जो लाचार कमजोर प्राणी हैं उनके मुख में कुछ अन्न डालकर देखो और जो समास सिवा का काम है उसमें कुछ अपना सहयोग देकर देखो उसका एक बड़ा शुभ परिणाम रिटर्न गिफ्ट के रूप में आप तक आएगा दो मिनट ले लूँ आपके जब आप अगनी में आहुती देते हैं दूर भी जाती है उसके खुश्बू आप तक भी आती है जब आप किसी असहाय कमजोर प्राणी को भोजन देते हैं तो उस भोजन को खिलाते हुए सुख वो भी ले रहा है पर कुछ सुख आपको भी मिल नहीं मिला इमर्सन कहता है जब किसी अंधे को आप सड़क क्रोस करा देते हो तो दूसरे को एक सुख पहुचाने की कोशिश में कुछ आपको भी अंदर अंदर एक त्रिप्ति एक संतोष एक आनंद की अनभूती होती है वह अंधा आपको धन्यवाद दे आपको उसका धन्य काम की रिटर्न गिफ्ट एक तो अभी मिल गई ईश्वर की क्रिपास से जितनी मात्रा में आपने दूसरों को सुख पहुचाने की कोशिश की है उतनी मात्रा में वह सुख आपको ईश्वर की व्यवस्था से कभी बाद में भी मिलेगा दोहरा लाब है जैसे ही समास सेवा क किसी कार में दूसरों का दुख दूर करने की प्रक्रिया में आप अपना सहयो कर रहे होते हैं आप अपना दुख भूल जाते हो अरे जिस समय ये फुज शहर तहस नहस हुआ पड़ा था कुछ लोग थे जो अपने हाथों से अपने बुद्धी से अपने धंसे जो कुछ हो सक इसे ही आप दूसरों का दुख कम करने की कोशिश में उतरते हैं, आपका अपना दुख अपने आप कम होता जाता है, आपका मन डाइवर्ट हो जाता है। हिंदी के सुकवी कुअ और बैचेन की चारपंक्तियां यादागई हो कहते हैं दुखों की आजपर गमों की आजपर आशु उबाल कर देखो दूसरों के दुखों की आँच पर आसु दूसरों के दुख में जो आपके आँखों से आसु निकले वो जिन्दगी के रंग बन जाते हैं गमों की आँच पर दुखों की आँच पर आसु उबाल कर देखो बनेंगे रंग जिन्दगी में उचाल कर देखो तुम्हारे हृदय की चुभन जरूर कम होगी किसी के पाउं का काटा निकाल कर देखो मुक्ति तक पहुचने के यही दो रास्ते हैं दूसरों को सुख पहुचाने रूपी कर्म निश्काम भाव से जो हमारा सुवार्थ जिसमें नहीं था कुछ ऐसे कर्म भी करें और दूसरे इश्वर के पास कुछ देर बैठें यही प्रक्रिया धीरे धीरे आगे बढ़ते हु हुए संसार के सुकों को भी उपलब्ध कराती है और इश्वर के आननंद की उपलब्धी लिए यह को चर्चा मैंने आपसे की निश्वर करें आप जीवन के दुखों से पाहर उतरकर सुख और आनंद और परम आनंद की अनभूती पा सकें इनी सब्हावनाओं और शुभक वानस्पतायाह शांतिर विष्वेदेवा शांतिर ब्रह्मा शांति सरवं शांति शांति रेव शांति सामा शांति रेधि ओम शांति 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 झाल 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 झाल